हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है PGT History का practice set 97 है। तो दोस्तों, हम इस वीडियो में इस समय सिंधु सभ्यता को पढ़ रहे हैं, जिसमें कम से कम 70 क्वेश्चन कराए गए हैं। तो दोस्तों, वीडियो छोटी होती है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, तो वीडियो को जरूर देखें। और चैनल पे दोस्त आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको अच्छा कंटेंट मिलता है। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन, जो 71 नंबर से शुरू हो रहा है। क्वेश्चन है आपका सिंधु घाटी सभ्यता पे ही है और अभी ये लॉन्ग टाइप चलेगा, मतलब 2-3 दिन में इसको ख़त्म कर देंगे। तो सिंधु सभ्यता का 71 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका है कि मांडा का पुरातात्विक स्थल जो भारत की सीमा के अंतर्गत हड़प्पा संस्कृति के सबसे उत्तरी छोर को चिन्हित करता है, किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शन ए है झेलम, बी है चिनाब, सी है घग्गर, डी है सिंधु। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? चिनाब आपका आंसर हो जाएगा। जो मांडा है वो किस नदी के तट पर स्थित है? तो चिनाब नदी के तट पर स्थित है। तो ऑप्शन आप बी सही कर लेंगे, चिनाब। व्याख्या देख लेते हैं फ्रेंड्स, थोड़ा सा व्याख्या में देखिए। हड़प्पा संस्कृति के स्थलों में सबसे उत्तरी स्थल जम्मू में चिनाब नदी के तट पर अखनूर के निकट मांडा है। तो मांडा क्या हो गया? जो आपका सिंधु सभ्यता है उसका सबसे जो उत्तरी स्थल है वो मांडा है। और मांडा किस मतलब किस नदी पे है? तो आपका चिनाब नदी पे है। और चिनाब कहाँ है? जम्मू में। तो इन सब चीज़ों को आप जरूर याद रखिएगा। आगे चलते हैं, अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों पे देख लेते हैं थोड़ा सा। तो हड़प्पा संस्कृति के स्थलों में सबसे दक्षिण स्थल दैमाबाद जो है, सबसे दक्षिण स्थल क्या है? दैमाबाद। मांडा से 14 जो है, मांडा जो आपका है उत्तरी स्थल है और दैमाबाद आपका क्या है? दक्षिणी स्थल है। तो दोनों स्थलों के बीच में जो दूरी है वो 1400 किलोमीटर की दूरी गोदावरी के तट पर स्थित है। तो हड़प्पा संस्कृति का सबसे जो दक्षिणी स्थल है वो दैमाबाद, मांडा से 14 किलोमीटर, मांडा से क्या है 1400 किलोमीटर दूर गोदावरी नदी के तट पर क्या है स्थित है। तो इसको याद रखिएगा। इसका सबसे पश्चिमी स्थल दास, दासक नदी के किनारे सुतकांगे डोर है। इसका जो पश्चिमी स्थल है वो किस नदी के किनारे है? तो दासक नदी के किनारे क्या है? सुतकांगे डोर है। तो इसको भी याद रखिएगा। इसका पूर्वी स्थल जो है हिंडन नदी के किनारे आलमगीरपुर में स्थित है। तो हिंडन नदी के किनारे है और पूर्वी स्थल जो आलमगीरपुर है। तो इन सबको याद रखिएगा।
आगे चलते हैं, आपका बहत्तर नंबर क्वेश्चन है और टीजीटी में पूछा गया क्वेश्चन है। वैसे ये सब क्वेश्चन तो कई बार पूछे जाते हैं, लेकिन उतना बार लिखना यहाँ पे नामुमकिन है कि कहाँ पे कहाँ पे कितने बार, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप अगर इसको कर लेते हैं, जितने वीडियो कराए जाएंगे तो आपको ये पक्का कह सकते हैं कि इससे सिंधु घाटी सभ्यता से आपको कोई क्वेश्चन नहीं बचेगा, आप पूरा के पूरे कर कर आएंगे, ये विश्वास रखिए। तो स्टार्ट करते हैं, बहत्तर नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे प्रमुख विशेषता है। सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे जो प्रमुख विशेषता है वो बताना है। अर्थव्यवस्था, धार्मिक जीवन, नगर योजना, सामाजिक जीवन। तो प्रमुख विशेषता पूछा जाएगा तो नगर योजना ही है जो वहाँ की प्रमुख विशेषता है, क्योंकि नगरों को बहुत ही उचित तरीके से बसाया गया है दोस्तों। वहाँ का जल निकासी रहने का जो व्यवस्था था वो बहुत ही उत्तम कैटेगरी का है। शायद वो इस समय भी ऐसी व्यवस्था नहीं हो पा रही है कोई भी नगर में। वैसे दिल्ली आप रह रहे हैं तो दिल्ली में आप देखेंगे बरसात अगर हो रहा है, बरसात के मौसम में तो हर जगह पानी पानी हो जाती है, लेकिन वहाँ पर नहीं, निकासी का बहुत सुंदर, अति सुंदर व्यवस्था की गई थी। वहाँ पर नगर बसाने से पहले सड़कें और नलियों की व्यवस्था कर दी जा रही थी। जैसे नगर बस रहा है तो ये नहीं कि पहले मकान बनेगा, नहीं, पहले क्या है नली और उसके बाद जो पानी की व्यवस्था है वो पहले कर कर फिर मकान को बसाया गया। और खिड़कियां हमेशा मेन, मतलब जो खिड़कियां होती थी या जो भी होते थे दरवाजे होते थे वो पीछे की तरफ खुलते थे, ना कि मेन गेट की तरफ खुलते थे। तो ये भी वो क्या है उस समय की विशेषता है। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता क्या है तो नगर योजना है, तो इसको याद रखिएगा। व्याख्या देख लेते हैं थोड़ा सा, व्याख्या से कुछ अच्छा चीजें मिल जाती हैं। व्याख्या में देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे प्रमुख विशेषता नगर योजना थी। हड़प्पा के नगर जाल की तरह व्यवस्थित थे, तदनुसार सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। प्रत्येक भाग दो भागों में विभक्त थे, पश्चिमी टीले और पूर्वी टीले। सॉरी, प्रत्येक जो नगर थे, चाहे वो धौलावीरा हो, लोथल हो, सुतकोंडा हो, चाहे मोहनजोदड़ो हो, हड़प्पा हो, प्रत्येक जो नगर थे वो क्या है दो भागों में विभक्त थे, पश्चिमी टीले और पूर्वी टीले। लेकिन अभी कुछ अपवाद में आप देखेंगे कि कुछ जगह एक आध तीन शायद मिले हैं, तो उनको भी देख लेंगे, ठीक है। जैसे धौलावीरा, यहाँ देखिए धौलावीरा का नगर तीन भागों में बटा है, ये एक क्या है अपवाद स्वरूप है, इसको याद रखिएगा। लोथल, अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों में देख लेते हैं, लोथल सुरकोटदा में अलग अलग दो टीले नहीं मिलते हैं, जैसे इसमें एक ही मिलते हैं। तो सुरकोटदा हो गया और लोथल है, इसमें अलग अलग दो टीले नहीं मिलते हैं, बल्कि संपूर्ण क्षेत्र एक ही रक्षा प्राचीर में घिरे हुए थे, तो इसको भी याद रखना है। चन्हुदड़ो एक ऐसा नगर था जो दुर्गी दुर्गीकृत नहीं था। चन चन्हुदड़ो जो था वो ऐसा एक नगर है जिसको मतलब दुर्गों से घेरा नहीं गया था, किला उसके चारों तरफ दीवारें नहीं बनाए गए थे, दुर्गीकृत नहीं था, तो इसको याद रखने का। और धौलावीरा, धौलावीरा का नगर तीन भागों में बटा था और अधिकांश जो है प्रत्येक नगर क्या थे, दो भागों में विभक्त थे, लेकिन धौलावीरा ऐसा मतलब नगर है जो तीन भागों में विभक्त था। एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, तो ये अपवाद वाले ही क्वेश्चन बनते हैं जो अपवाद रहते हैं एक, ये आपको भी मालूम होगा। अगला एक क्वेश्चन यूपी GIC प्रवक्ता में पूछा गया 2012 में क्वेश्चन है, इसको देखिए। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता सिंधु घाटी की सभ्यता को विश्व की अन्य समकालीन सभ्यताओं से विशिष्ट बनाती है? कौन सी ऐसी विशेषता है जो विश्व की अन्य सभ्यताओं से सबसे विशिष्ट बनाती है? ऑप्शन ए है धार्मिक विश्वास, बी है नगर योजना, सी है कृषि का विकास, डी है राजतंत्र का विकास। तो तिहत्तर का हमने अभी ऊपर देखा था, तो आंसर क्या हो जाएगा? बी नगर योजना। नगर योजना इसका सबसे उत्कृष्ट था उस समय की, चाहे आपकी सुमेरियन सभ्यता हो या कोई भी सभ्यता हो, इसके इर्द गिर्द नहीं, मेसोपोटामिया की भी सभ्यता इसके इर्द गिर्द नहीं टिकी थी। इसका नगर योजना बहुत ही अच्छा था दोस्तों, इसलिए इसको नगर योजना इसका सबसे प्रमुख विशेषता मानी जाती है सिंधु घाटी सभ्यता की। व्याख्या हम ऊपर देख चुके हैं। आगे चलते हैं चौहत्तर नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा संस्कृति का एक स्थल है जहां से फारस की खाड़ी की मुद्रा उत्खनन से प्राप्त हुई है? हड़प्पा की कौन, हड़प्पा संस्कृति का एक कौन ऐसा स्थल है जहां से फारस की खाड़ी की मुद्रा उत्खनन से प्राप्त हुई है? मतलब फारस की खाड़ी की मुद्रा वहां पे मिली है। कौन सा ऐसा स्थल है? लोथल है, कालीबंगा है, मोहनजोदड़ो है, धौलावीरा है। तो चौहत्तर का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ए सही हो जाएगा। चौहत्तर का ए सही हो जाएगा, लोथल है। वो कौन सा स्थल है? तो लोथल है। लोथल एक ऐसा हड़प्पा का संस्कृति का एक स्थल है जहां से फारस की खाड़ी की मुद्रा उत्खनन से क्या है, लोथल से प्राप्त हुई है। तो ऑप्शन ए आपका सही है। इसके व्याख्या को हम देख लेते हैं थोड़ा सा। लोथल सिंधु नदी सॉरी लोथल सिंधु सभ्यता का एक बंदरगाह नगर है। मतलब ये क्या है, बंदरगाह कहाँ पे पाया जाता है? तो सिंधु सभ्यता के लोथल नगर में पाया जाता है। यहाँ से फारस के साथ सामुद्रिक व्यापार होता था तथा यहाँ से फारस की खाड़ी की मुद्रा उत्खनन से प्राप्त हुई है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को देखते हैं। लोथल से पूर्वी भाग में गोदीवाड़ा का साक्ष्य मिलता है। तो गोदीवाड़ा का साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो आंसर हो जाएगा लोथल के पूर्वी भाग से। लोथल से तीन युग्मित समाधियों के उदाहरण भी मिले हैं। लोथल से क्या है, तीन युग्मित जो समाधि है उनके मतलब जोड़े, तीन जोड़े युग्मित समाधियां मिली हैं, जहां से जिससे यहाँ सती प्रथा का क्या है अनुमान लगाया जाता है। तो सती प्रथा का अनुमान कहाँ से लगाया जाता है? तो लोथल से लगाया जाता है सिंधु घाटी सभ्यता में। आगे चलते हैं, पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है और ये अच्छा क्वेश्चन है।
गोदीवारा का साक्ष्य हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल से प्राप्त हुआ है? अभी हमने ऊपर इसका देखा है, तो आंसर क्या हो जाएगा? सी, लोथल। लोथल से क्या है? गोदीवारा के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। आगे देखते हैं, छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, ये भी देखिए यूपीजीआईसी 2009 में पूछा गया है। गोदीवारा का साक्ष्य हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल से प्राप्त हुआ है? आंसर दीजिए, हड़प्पा, धौलावीरा, लोथल, रंगपुर। तो आंसर क्या हो जाएगा? लोथल आपका आंसर हो जाएगा। लोथल क्या हो जाएगा दोस्तों? आपका आंसर सी हो जाएगा, लोथल। इसके भी व्याख्या को हमने ऊपर देखा है। अगला क्वेश्चन है, सतहत्तर नंबर है आपका, हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल में युग्म समाधान समाधान प्राप्त हुए हैं? हड़प्पा के किस स्थल से युग्म समाधान प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन ए है कालीबंगा, ऑप्शन बी है लोथल, ऑप्शन सी है सुतकोंडा सुतकांगेडोर, ऑप्शन डी है ए और बी दोनों। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ए और बी दोनों, क्योंकि लोथल से तो मिले ही हैं तीन समाधान, जो तीन है सब मिले हैं, और कालीबंगा से भी मिले हैं, तो ऑप्शन दोनों सही है। तो ऑप्शन आपका डी जो हो जाएगा वो सही हो जाएगा, ए बी दोनों से प्राप्त हुए हैं, साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। व्याख्या देखिए, कालीबंगा एवं लोथल से क्रमशः एक और तीन युगल समाधान के उदाहरण मिले हैं। कालीबंगा से एक युगल समाधान मिला है और जो लोथल है वहां से क्या है, तीन युगल समाधान के क्या है, साक्ष्य मिले हैं। तो इस तरह दोनों हो जाएंगे। सबसे ज्यादा तीन कहाँ से मिले हैं? काली लोथल से मिले हैं, कालीबंगा से एक मिला है, तो इसको भी आप याद रखिएगा। आगे चलते हैं, अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित हड़प्पा स्थलों में से किस एक स्थल से गर्त आवास के प्रमाणों की प्राप्ति हुई है? निम्नलिखित हड़प्पा स्थलों में से किस एक स्थल से गर्त आवास के प्रमाणों की क्या हुई है, प्राप्ति हुई है? ऑप्शन ए है राखीगढ़ी, ऑप्शन बी है बनावली, ऑप्शन सी है प्रभास पाटन, ऑप्शन डी है कुणाल। तो आंसर क्या हो जाएगा दो दोस्तों अठहत्तर का डी आपका सही हो जाएगा, कुणाल आपका आंसर हो जाएगा। तो निम्नलिखित हड़प्पा स्थलों में से किस एक स्थल से जो है गर्त आवास के जो प्रमाण प्राप्त हुए हैं तो वो कहाँ से हुए हैं? तो कुणाल आपका आंसर हो जाएगा, डी आप आंसर कर लेंगे। व्याख्या देख लीजिए फ्रेंड्स, व्याख्या, सेंधोपुरा स्थल कुणाल से गर्त आवास के प्रमाण मिले हैं। कहाँ से? तो सेंधोपुरा स्थल कुणाल से क्या है, गर्त आवास के जो है प्रमाण मिले हैं। कुणाल वैदिक नदी सरस्वती क्षेत्र में स्थित एक पुरा स्थल है। क्या है? वैदिक नदी सरस्वती क्षेत्र में एक पुरा स्थल है। कुणाल फतेहाबाद जनपद में है और इस पूरा स्थल से सैंधव संस्कृति के तीन स्तर प्राप्त हुए हैं। प्राक सैंधव संस्कृति परिपक्व सैंधव संस्कृति, चित्रित ग्रे वे संस्कृति। इस पुरा स्थल के उत्खनन का कार्य जे एस खत्री और सी एन सी एम आचार्य ने किया था। अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को देखते हैं। कुनाल से मिट्टी के बर्तन, हंडी के उपकरण, चेल चेलसेनी के सूक्ष्म ब्लेड और मछली के हुक मिले हैं। कुनाल से टेराकोटा की मुहर मिला है, दो चांदी के मुकुट, हथियार, चूड़ियां, चांदी के हार, छह सोने की मोती और अर्धकीमती पत्थर के बारह हजार से अधिक सूक्ष्म मोती क्या है प्राप्त हुए हैं। क्वेश्चन को एक बार दोबारा देख लेते हैं दोस्तों, हमने क्या आंसर बताया था हमको खुद नहीं याद है, तो इसका देख लीजिए। क्वेश्चन था कि निम्नलिखित हड़प्पा स्थलों में से किस एक स्थल से गर्त आवास आवास के प्रमाण की प्राप्ति हुई है, तो आंसर हो जाएगा कुणाल। ऑप्शन डी आप सही कर लेंगे। कुणाल से क्या हुआ था, गर्त आवास के प्रमाण मिले हैं, अठहत्तर का डी आप सही कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 79 नंबर क्वेश्चन है, लोथल और चन्हुदरो का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्योग क्या था? लोथल और चन्हुदरो का जो सर्वाधिक क्या था, सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्योग को बताना है। जल निर्माण, मनका उत्पादन, हथकरघा, वस्त्र उद्योग, धातु कर्म। तो 79 का जो आंसर है दोस्तों बी सही हो जाएगा, मनका उत्पादन। जो लोथल है और चन्हुदरो जो है वहां से मनका उत्पादन जो है प्रमुख क्या था, उद्योग था। प्रमुख जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्योग क्या था, वो मनका उत्पादन का था। और मनका कहाँ कहाँ बनता था, तो दोनों जगह बनते हैं, लोथल भी और चन्हुदरो भी। तो ये आंसर याद रखिएगा, मनका बनता है कहाँ से, लोथल और चन्हुदरो से। व्याख्या देख लीजिए। लोथल गुजरात के मुख्य नगर अहमदाबाद में स्थित है। तो लोथल कहाँ स्थित है, गुजरात के मुख्य नगर अहमदाबाद में स्थित है। जबकि चन्हुदरो मोहनजोदड़ो के दक्षिण पूर्वी स्थित में मतलब स्थित है। चन्हुदरो जो है मोहनजोदड़ो के दक्षिण पूर्व में स्थित है। लोथल और चन्हुदरो औद्योगिक केंद्र के रूप में विख्यात थे। लोथल और चन्हुदरो का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्योग मनका बनाने का कारखाना था। उत्खनन स्थलों से इसके साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। मतलब लोथल और चन्हुदरो से मनका बनाने के साक्ष्य क्या है, प्राप्त हुए हैं जब इनकी खुदाई की गई है, तो ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं, 80 नंबर क्वेश्चन है, 80 नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन है आपका कि हड़प्पा संस्कृति से जुड़ा स्थल रंगपुर किस नदी के तट पर स्थित है। ये आपको बताना है कि हड़प्पा संस्कृति से जुड़ा स्थल जो रंगपुर है वो किस नदी के नदी पर स्थित है। सिंध पर, झेलम पर, भादर पर, दस्त पर। तो आंसर क्या हो जाएगा 80 का सी सही हो जाएगा दोस्तों, भादर पर स्थित है। जो रंगपुर है वो स्थल कहाँ है, किस नदी पर, तो भादर आप आंसर कर लेंगे। व्याख्या देख लीजिए थोड़ा सा।
हड़प्पा संस्कृति से जुड़ा स्थल रंगपुर भादर मादर, जिसे भादर भी कहते हैं, नदी के तट पर अहमदाबाद जिले में स्थित है। गुजरात जो है तो हड़प्पा संस्कृति से जुड़ा स्थल जो है रंगपुर मादर या भादर नदी के तट पर अहमदाबाद जिले में स्थित है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य में क्या क्या है, तो अन्य महत्वपूर्ण तथ्य में रंगपुर की खोज उन्नीस सौ चौवन में एस आर राव ने की थी। किसने की थी? तो एस आर राव ने की थी। यहाँ से उत्तर जो है उत्तर हड़प्पा कालीन अवशेष प्राप्त हुए हैं। रंगपुर से धान की भूसी के ढेर प्राप्त हुए हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, इसको याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि कहाँ से धान की भूसी के ढेर प्राप्त हुए हैं, तो रंगपुर, रंगपुर से धान की भूसी के ढेर प्राप्त हुए हैं, जो हड़प्पा सभ्यता में धान की कृषि किए जाने के क्या है साक्ष्य प्रस्तुत करते हैं। तो ये सब याद रखने योग्य बातें हैं। इक्यासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं आपका क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता काल के लोग घर बने थे। सिंधु सभ्यता के जो काल के लोग थे उनके घर कैसे बने थे? पत्थर से, मिट्टी से, कच्ची ईंटों से, पक्की ईंटों से। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? डी सही हो जाएगा, पक्की ईंटों से। अधिकांश लोगों के जो घर बने थे वो अधिकांश पक्की ईंटों से ही बने थे, तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। व्याख्या देखिए थोड़ा सा। सिंधु सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी और यहाँ के अधिकांश घर पक्की ईंटों के बने होते थे। कुछ भवनों की दीवार पर प्लास्टर के भी क्या है साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। तो सिंधु सभ्यता में मकान बनाने में सबसे प्रचलित ईंटों का आकार चार संबंधे दो संबंधे एक का था। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा है, तो इसको याद रखिएगा। जो सिंधु सभ्यता में मकान बनाने वाले सबसे प्रचलित ईंटों का जो आकार है, जो अनुपात है, वो चार संबंधे दो संबंधे एक का है। आगे है कि मिट्टी को जैसे कूट कर कच्ची ईंटें या पक्की ईंटें में बिछाकर मकानों के फर्श बनाए जाते थे। मिट्टी को कूटकर कच्ची ईंटें या पक्की ईंटें बिछाकर मकानों के क्या है फर्श बनाए जाते थे, तो इनको भी याद रखिएगा। सिंधु सभ्यता के अधिकांश घरों में कुएं के साक्ष्य मिले हैं, मतलब अधिकांश घर में स्वयं के पानी थे दोस्तों। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि सिंधु सभ्यता इतनी विकसित थी कि वहाँ हर घर में लगभग में क्या है कुओं के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। आगे चलते हैं, 82 नंबर क्वेश्चन है आपका, सिंधु सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थलों में कौन सा उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में कौन स्थित है? लोथल, आलमगीरपुर, कालीबंगा, चन्हुदड़ो। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? आलमगीरपुर। आलमगीरपुर जो है वो उत्तर प्रदेश में स्थित है, तो इसको आप याद रखिएगा। व्याख्या देख लीजिए।
हड़प्पा सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल हिंडन नदी के किनारे आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो आलमगीरपुर किस नदी पर स्थित है? तो हिंडन नदी पर स्थित है और ये सिंधु सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल है और ये जो आलमगीरपुर है वो आपका पड़ता है उत्तर प्रदेश में। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। आलमगीरपुर हड़प्पा के सबसे पश्चिमी स्थल सुतकांगेडोर से 1600 किलोमीटर की दूरी पर क्या है, स्थित है। तो सबसे जो पश्चिमी स्थल है उससे कितने दूरी पर है? तो 1600 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। आलमगीरपुर का उत्खनन उन्नीस में यज्ञदत्त शर्मा ने किया था। तो यज्ञदत्त शर्मा ने किसका उत्खनन किया है? तो आलमगीरपुर का। तो ये सब चीजें जरूर नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है आलमगीरपुर से, आलमगीरपुर किस नदी के किनारे स्थित है? तो आप आंसर दे देंगे हिंडन नदी के किनारे स्थित है। आलमगीरपुर किस नदी के किनारे स्थित है? तो हिंडन नदी, बी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चौरासी नंबर, हड़प्पा संस्कृति की पूर्वी सीमा क्या है? अभी हमने बात की है, तो सबसे पूर्वी सीमा क्या है? आलमगीरपुर है। सी आपका सही आंसर होगा, आलमगीरपुर जो यूपी में पड़ता है, हिंडन नदी के किनारे, हमने इसको भी देखा। पचासी नंबर क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में सूती वस्त्रों के प्रयोग के प्रमाण प्राप्त हुए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता में सूती वस्त्रों के प्रयोग के प्रमाण प्राप्त हुए हैं मोहनजोदड़ो से, हड़प्पा से, चन्हुदड़ो से, बनावली से। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों पचासी का? ये सही हो जाएगा मोहनजोदड़ो से। सिंधु घाटी सभ्यता में सूती वस्त्रों के प्रयोग के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? मोहनजोदड़ो आपका आंसर हो जाएगा। व्याख्या थोड़ा सा देख लीजिए। सिंधु घाटी सभ्यता में सूती वस्त्रों के प्रयोग के प्रमाण मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए हैं। इससे पता चलता है कि यहाँ कपास की खेती की जाती थी। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। सर्वप्रथम मेहरगढ़ पूरा स्थल पर कपास की खेती के प्रमाण मिले हैं। तो सबसे पहले कपास की खेती के जो प्रमाण मिले हैं वो कहाँ से? तो मेहरगढ़ पूरा स्थल से मिले हैं। अगला क्वेश्चन, आज अगला पॉइंट है, यह विश्व में कपास के अस्तित्व का प्राचीनतम साक्ष्य है। मेहरगढ़ क्या है? कपास के अस्तित्व का सबसे प्राचीनतम साक्ष्य है। कपास सैंधव लोगों की मूल फसल थी, इसी कारण यूनानी सिंध क्षेत्र को सिंडर कहने लगे, जो सिंधु शब्द से निकला है। तो फ्रेंड्स ये थे आपके पंद्रह क्वेश्चन और उनके व्याख्या। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, कंटेंट अच्छा लगा हो, मेहनत अच्छा लग रहा हो, तो आप एक लाइक कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक करें और चैनल पे दोस्त नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद साथियों, आप लोग मन लगाकर पढ़ते रहिए, किसी भी चैनल पे पढ़िए, कहीं भी पढ़िए, लेकिन पूरा जी जान लगा दीजिए, क्योंकि आपके पास बहुत अपॉर्चुनिटी है इस समय। TGT-PGT यूपी का LT grade और इसके बाद आपका डीएसएसबी भी है और इसके बाद आपका बीपीएससी जो बिहार में होने वाला है पेपर, उसमें भी 4000 पोस्ट आने वाली है। तो आप लोग पूरा जी जान लगा दीजिए PGT के लिए, टीजीटी के लिए। PGT करते रहेंगे, टीजीटी अपने आप निकल जाएगा। तो इसको आप ये लीजिए कि आप बड़े का तैयार करिए, छोटका अपने आप निकल जाएगा। तो धन्यवाद साथियों, नमस्कार।